प्रादिकर्ण ने समाजवादी पार्टी के नेता के भाई की एक बिल्डिंग को सील कर दिया है ये बिल्डिंग सेक्टर 18 में कोमर्शल बिल्डिंग है मैं तस्वीर आपको दिखा हूँ तो इस बिल्डिंग की तस्वीर आप देखिए यहाँ पर नोड़ा प्रादिकर्ण के अधिकारियों द्वारा कारवाई की गई है प्रादिकर्ण का दावा है कि इस बिल्डिंग पर तकरीबन 16 करोड रुपे का बकाया है और बकाया वसूली के लिए कई बार नोटिस दिये गए लेकिन नोटिस दिये जाने के बाद भी वो पैसा जमा नहीं किया गया पूरा मामला बिल्डिंग मालिक दुबारा हाई कोर्ट में ले जाया गया और हाई कोर्ट ने ये आदेश दिये के चार किस्तों में 16 करोड रुपया 2024 मई तक जमा करना था बावजूद उसके वो पैसा जमा नहीं किया गया फिर प्राधिकन की तरफ से रिमाइंडर बेजा गया चार किस्तों में जो पैसा दिया जाना था वो पैसा ना दिये जाने के चलते इस बिल्डिंग को सील क जा रही थी प्रादीकन का इस तरीके का भी दावा है और बावजोद उसके जो बखाया है बखाया नहीं दिया गया है हाला कि बिल्डिंग मालिकों की अगर बात की जाए तो उनकी तरफ से अपने अलग दावे पेश किये जा रहे हैं फिलाल इस पूरे मामले को लेकर आवी का रवाई देखने को मिल रही है वीडियो जैनलिस सुमित कुमार के साथ अमित चोधरी न्योज स्टेट नोड़ा